बॉलीवुड इंडस्ट्री में ये हमेशा एक बहुत बड़ा सवाल रहा है कि जहां स्टार किड्स को इंडस्ट्री में आते ही फिल्में मिल जाती है, वहीं आउटसाइडर्स को इतनी जल्दी फिल्में नहीं मिलती है। आखिर इन स्टार किड्स को इनके सरनेम की वजह से ये फिल्में मिलती है और बिना टैलेंट के भी ये कई फिल्में कर देते हैं। ये बात प्रूफ कर दी है बॉलीवुड इंडस्ट्री की एक Actress ने। एटलीस्ट Sonam Kapoor के मामले में तो इस Actress ने खोल कर रख दिया है कि आखिर सोनम को टेरिबल एक्टिंग के बावजूद कैसे इतनी फिल्में मिली। ये Actress और कोई नहीं बल्कि Adah Sharma है, जिन्होंने क्लियरली बता दिया कि कैसे Sonam Kapoor इतनी फिल्में कर लेती है और सोनम की तरह जब Adah Sharma काम करती है तो उसे टेरिबल कहा जाता है। Sonam Kapoor Anil Kapoor की बेटी है। इंडस्ट्री में उन्होंने कम ही समय में बड़े-बड़े डायरेक्टर्स के साथ काम किया। हाँ, ये अलग बात है कि उनकी फिल्में नहीं चली तो उन्होंने अपने आप को बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक फैशनिस्टा के रूप में कायम रखने की कोशिश की और उसके बाद शादी कर ली और अब सेटल हो गई है। लेकिन एक टाइम पर Sonam Kapoor ने अपने करियर को बचाने की हर तरह से कोशिश की थी। वहीं बात करें Adah Sharma की तो लंबे समय से बॉलीवुड इंडस्ट्री में वो हैं, लेकिन बहुत कम फिल्मों में ही उन्हें चांस मिल पाया है। इसी बीच Adah Sharma ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे एक्टिंग आती है और मुझे ऐसा लगता था कि एक्टिंग आती है तो मुझे काम डेफिनेटली मिलेगा, लेकिन इस इंडस्ट्री में ऐसा नहीं होता है। अदा ने इसका एग्जाम्पल एक ऑडिशन वाले किस्से से बताया। अदा ने कहा कि एक बार मैं ऑडिशन देने गई थी। ऑडिशन वालों को Sonam Kapoor का दिल्ली सिक्स वाला लुक चाहिए था और दिल्ली सिक्स वाली ही Sonam Kapoor चाहिए थी। तो Adah Sharma ने कहा कि मैंने उसी तरह से सलवार सूट पहने और वहाँ पर जाकर मैंने सोनम वाले लाइंस बोलने शुरू किए। अब आपको अगर ध्यान हो तो Sonam Kapoor का एक स्पेशल एक्सेंट है जिसमें वो बात करती है। वो हिंदी भी इंग्लिश की तरह बात करती है और बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश तरीके से बात करती है। फिर चाहे Sonam Kapoor को किसी लोकल लड़की का ही रोल क्यों ना दे दो, वो हिंदी को भी इंग्लिश की तरह ही बोलेगी। Adah Sharma ने भी सोनम के उसी एक्सेंट को पकड़ा और उसी तरीके से अपना ऑडिशन दिया। ऑडिशन दे के वो चली गई। बाद में जो कास्टिंग एजेंसी है उसने Adah Sharma के मैनेजर को जो जवाब दिया वो हैरान कर देने वाला था। Adah Sharma ने कहा कि उस कास्टिंग एजेंसी ने मेरे काम को टेरिबल बताया और कहा कि ये तो बहुत ही वाहियात है। यही बात हैरान करने वाली थी कि जब Sonam Kapoor इसी तरह के लहजे में फिल्मों में अपने डायलॉग्स बोलती है तो सेट पर मौजूद लोग, उनकी टीम उनके लिए तालियां बजाते हैं। वहीं अगर Adah Sharma सेम Sonam Kapoor को कॉपी करके ऑडिशन दे तो उसे टेरिबल कहा जाता है। तो अब आप ही बताइए कि टेरिबल कौन है, Adah Sharma या उन्होंने जिसको कॉपी किया Sonam Kapoor.